सुप्रभात बच्चों, मेरी कक्षा आज भी कक्षा ग्यारह के लिए है। कल मैंने आपको बताया था Rakhuvansham Mahakavyam के द्वितीय सर्ग का प्रारंभ किया था, जिसमें मैंने आपको बताया कि राजा दिलीप संतान प्राप्ति की इच्छा से अपने कुलगुरु वशिष्ठ से परामर्श करते हैं, तो कुलगुरु वशिष्ठ उनको बताते हैं कि आप कामधेनु की पुत्री नंदिनी गाय की सेवा में प्रवृत्त हो जाइए। अतः उसकी सेवा करते हुए वो उसको अपने यहाँ ले आते हैं, उसको चराते हैं, उसको जंगल ले जाते हैं, छाया की तरह गाय का सेवा करते करते उसके पीछे पीछे चलते हैं। तो कल मैंने आपको जहाँ तक बताया था कि नंदिनी राजा दिलीप की परीक्षा लेना चाहती है कि ये वास्तव में मेरी सेवा में प्रवृत्त हैं या केवल स्वार्थवश ये ऐसा कार्य कर रहे हैं। ऐसा इसलिए ऐसा करने के लिए नंदिनी क्या करती है कि जंगल में चरते चरते एक गुफा में जाकर घुस जाती है, जिस गुफा में एक सिंह रहता था और वो सिंह नंदिनी को अपने कब्जे में दबोच लेता है। तब राजा दिलीप सिंह को कहते हैं कि तुम वो उसको मारने के लिए अपने तरकश से बाण निकालते हैं, परंतु बाण जो है वो उनकी उंगलियों से चिपक जाते हैं और उस समय वो सिंह उन्हें अपना परिचय देता हुआ बताता है कि वो क्या, वो कौन है। वो भगवान शिव जी का भक्त कुंभोदर है, ठीक है, और निकुंभ का मित्र है। आइए, और उसके बाद वो कहते हैं राजा दिलीप से कि आपका प्रयत्न निरर्थक है राजा, क्योंकि ये देवदारू के वृक्ष को रक्षा करने के लिए स्वयं शिवजी ने मुझे यहाँ पर रखा है और उन्हीं की आज्ञा से यहाँ पर किसी भी जानवर का हस्तक्षेप नहीं होता, और यदि कोई जानवर यहाँ आएगा तो मैं उसको मारकर खा जाऊँगा। ठीक है, अब हम देखते हैं उसके आगे की कहानी। क्या कहते हैं, वृथा प्रयास मत करो राजन, क्योंकि अलम महिपाल तव श्रमेण प्रयुक्तमप्य स्त्रीमृतो वृथा स्यात्, न पादपोन्मूलन शक्तिर्रहः शिलोच्चये मूर्छति मारुतस्य। देखिए, यदि तुम मेरे ऊपर बाण छोड़ना भी चाहोगे तो तुम्हारे बाण व्यर्थ हो जाएँगे। पेड़ों को उखाड़ने में समर्थ वायु का वेग पर्वतों पर नहीं चलता, अर्थात वो पर्वतों को नहीं उखाड़ सकता। इसलिए हे दिलीप, अपने ऊपर बाण का प्रहार करते भी हो तो तुम्हारे बाण और प्रयत्न दोनों व्यर्थ जाएँगे। राजा ने कहा कि तुम अपनी भूख मिटाने के लिए मुझे खा जाओ, लेकिन इस गाय को छोड़ दो। सिंह ने कहा, राजन, तुम तो बड़े मूर्ख मालूम होते हो, क्योंकि एक छोटी सी गाय को बचाने के लिए अपने प्राण गंवा रहे हो।
अपना सारा राज्य चौपट करना चाहते हो? यदि जीवित रहोगे तो अनेक गायों की रक्षा कर सकते हो। राजा ने एक ना सुनी। सिंह राजा को खाने के लिए तैयार हो गया और राजा की उंगलियाँ बाण से छूट गईं। ज्यों ही सिंह के समक्ष अपने को समर्पित करने के लिए राजा झुके कि आप हमें अपना भोजन बना लें, त्यों ही देवताओं ने उन पर फूलों की वर्षा की और उनको मधुर वचन सुनाई पड़े कि उठो बेटा, मैं तुमसे प्रसन्न हूँ, वर मांगो। राजा ने सिर उठाकर देखा तो सिंह गायब था। तब नंदिनी ने मनुष्य की बोली में कहा, राजन, मैं तुम्हारी परीक्षा ले रही थी। मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ। तुम मन चाहा वरदान मांगो। राजा ने कहा, हे माँ, मुझे ऐसा पुत्र हो जो मेरे वंश को चलाने वाला हो। नंदिनी प्रसन्न होकर कहती है, तुम्हारी मनोकामना अवश्य पूर्ण होगी राजन। राजा फिर उसे लेकर आश्रम चले गए। वशिष्ठ जी ने राजा दिलीप से कहा कि हे राजन, तुम्हारा गो सेवा का व्रत पूरा हुआ। यह जानकर राजा और रानी को बहुत खुशी हुई और वशिष्ठ ने उन्हें आशीर्वाद दिया और उन्हें अयोध्या के लिए विदा कर दिया। अयोध्या आकर रानी सुदक्षिणा गर्भवती हुई। ठीक है बच्चों, ये है कहानी का पूरा सार, रघुवंश के द्वितीय सर्ग का। ठीक है, संतान प्राप्ति की इच्छा से दिलीप ने नंदिनी गाय की सेवा की और उसके वरदान से रानी सुदक्षिणा गर्भवती हुई। अब हम पाठ से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं। आइए देखें। नंदिनी की सेवा राजा दिलीप ने की। नंदिनी वशिष्ठ की गाय थी। नंदिनी कामधेनु की पुत्री थी। रघुवंश महाकाव्य में 22 छंदों का प्रयोग किया गया है। सर्वाधिक प्रयुक्त छंद उपजाति 578 बार। दूसरा सर्वाधिक छंद है अनुष्टुप 548 बार। रघुवंश महाकाव्य का प्रधान रस वीर रस है। वीर रस के चार भेद हैं। कौन कौन से? धर्मवीर, युद्धवीर, दानवीर और दयावीर।
रघुवंश महाकाव्य में कहाँ किस छंद का प्रयोग किया गया है, आइए जानते हैं। करुण रस के प्रयोग में बैतालीय छंद, प्रवास और प्रवृत्त में मंदाक्रांता छंद, हर्षात्मक वातावरण में प्रहर्षिणी, पराक्रम शौर्य और राजनीति में वंशस्थ, पौराणिक वृत्त में अनुष्टुप, भव्य चंद्रोदय उद्दीपन विभागों में रथोदत्ता, वीर रस एवं रौद्र रस के प्रसंग में वसंत तिलका, संगति में पुष्पिताग्रा, उदारता, रुचि, औचित्य आदि गुणों में हारिणी। ठीक है? रघुवंश में सर्वाधिक शब्दालंकारों में अनुप्रास का प्रयोग हुआ है और सर्वाधिक अर्थालंकारों में उपमा अलंकार का सर्वाधिक प्रयोग हुआ है। रघुवंश में वैदर्भी रीति का प्रयोग हुआ है। रघुवंश के कथानक का मूल स्रोत वाल्मीकि रामायण है। रघुवंश का प्रथम राजा दिलीप और अंतिम अग्निवर्ण है। रघुवंश महाकाव्य में 19 सर्गों का वर्ण विषय क्या है, आइए जानें। प्रथम दो अध्याय में राजा दिलीप का वर्णन है। तीसरे, चौथे और पांचवें के आधे भाग में रघु का वर्णन है। पांचवें के बचे आधे भाग, छठे और सातवें और आठवें सर्ग में अज का वर्णन है। नवें में दशरथ का वर्णन है। दसवें से पंद्रहवें तक राम के चरित्र का वर्णन है। सोलहवें सर्ग में कुश तथा सत्रहवें में कुश पुत्र अतिथि का वर्णन है। अठारहवें सर्ग में निषद तथा नल एवं नभ आदि इक्कीस राजाओं का वर्णन है। उन्नीसवें सर्ग में अतिविलासी राजा अग्निवर्ण का वर्णन है। रघुवंश महाकाव्य का मंगलाचरण नमस्कारात्मक है। ग्रंथ के आरंभ में कवि ने मंगलाचरण के माध्यम से शब्दार्थ रूप शिव और पार्वती की वंदना की गई है। वाक और अर्थ के प्रतीक स्वयं पार्वती और शंकर हैं, क्योंकि वो जगत के माता पिता हैं। वा शब्द अमृत का द्योतक है। मंगलाचरण में अनुष्टुप छंद का प्रयोग किया गया है। रघुवंश महाकाव्य पर 40 टीकाएँ प्राप्त होती हैं। रघुवंश महाकाव्य में 21 राजाओं का वर्णन है और इसमें सूर्यवंश के राजाओं का वर्णन है। राजा अज की पत्नी का नाम इंदुमती था। नंदिनी धनु का वर्णन द्वितीय सर्ग में है। अग्निमित्र की दूसरी पत्नी का नाम इरावती था। संध्या से धनु की तुलना की गई है। सीता परित्याग का वर्णन चौदहवें सर्ग में है।
कुल पंद्रह सौ उनहत्तर श्लोक हैं। तो बच्चों, इस प्रकार आपका Rakhuvansham Mahakavyam का द्वितीय सर्ग का सारांश और पाठ का अर्थ हमने बताया और उससे संबंधित सभी प्रश्न का भी एक शॉर्ट फॉर्म करके आपको बताया है। आप सभी को मैं लिखित सामग्री भेज रही हूँ, उसको समझ लीजिए, पढ़ लीजिए और अपनी कॉपी में लिखिए और मुझे दिखाइए। कोई समस्या होने पर मुझसे पूछिए। धन्यवाद।